हाय फ्रेंड्स, नमस्कार। आज हम बात करेंगे कि क्या हमने ULIP बेचना चाहिए, रेगुलर प्लान बेचना चाहिए या फिर हमने सिंगल प्रीमियम बेचना चाहिए। इसके ऊपर विस्तृत चर्चा करूँगा। मैं Mukesh Joshi, Indian Institute of Excellence से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ मेरे इस यूट्यूब चैनल के ऊपर में, जहाँ पर मैं हर सोमवार को कहाँ भी रहने दो, किसी भी जगह पे रहने दो, किसी भी कंट्री में रहने दो, लेकिन आप लोगों के लिए मैं एक वीडियो ज़रूर लाता हूँ हर सोमवार को पिछले सात आठ साल से। और आप लोगों का स्नेह और प्रेम जो मिल रहा है उसके लिए वंस अगेन आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद अदा करता हूँ। जिन लोगों ने भी मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लो। जिन लोगों ने भी बेल बटन नहीं दबाया, बेल बटन दबाओ ताकि आपको नोटिफिकेशन रेगुलर बेसिस पे मिले। चलिए सो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे बहुत सुंदर बात। कई बार हम लोगों को कन्फ्यूज़न होता है। एक्चुअली मेरे टॉपिक भी वहीं से निकलते हैं कि बहुत सारे लोग कॉल करते हैं, पूछते हैं कि मुकेश भाई हमने क्या करना चाहिए, जबकि मैनेजमेंट हमें प्रेशर कर रहा है कि सिंगल प्रीमियम बेचो या कोई फलाना डिपार्टमेंट प्रेशर कर रहा है कि ULIP बेचो, तो हमने एक्चुअल में करना क्या चाहिए। चलिए दोस्तों, बहुत डिटेल में बात करेंगे, एंड तक ज़रूर देखना ताकि आपको क्लैरिटी आ जाए। अदरवाइज़ क्या है ना, आधा देखोगे आधी क्लैरिटी आएगी, सेवेंटी परसेंट देखोगे सेवेंटी परसेंट की क्लैरिटी आएगी, हंड्रेड परसेंट देखोगे हंड्रेड परसेंट की क्लैरिटी आएगी। सो शुरू करते हैं फ्रेंड्स। सबसे पहली बात कि जब भी हम किसी भी कस्टमर के सामने हम बैठे हैं, एक बात अपने को ध्यान में रखना है। सिर्फ हम एक मेगा स्टोर खोल के अगर बैठे हैं और कोई अगर आके कहे कि इसमें से कौन सा सामान अच्छा है, कौन सा सामान बुरा है, आप हंसोगे, आप कहोगे भाई हमारा पास तो मेगा स्टोर है, तुमको जो सामान की ज़रूरत है वो उठाओ और निकलो यहाँ से। दूसरी बात है कि मेडिकल स्टोर लेके अगर बैठे हैं, मेडिकल स्टोर को अगर कोई पूछे कि कौन सी दवाई अच्छी लगती है, तो कोई भी मेडिकल स्टोर वाला क्या बताएगा, प्रिस्क्रिप्शन क्या है वो बताओ। अच्छा, ये प्रिस्क्रिप्शन आता कहाँ से है? ये प्रिस्क्रिप्शन आता है डॉक्टर के पास से। अब डॉक्टर क्या करता है, डॉक्टर आपकी जांच पड़ताल करके आपको किस चीज़ की ज़रूरत है वो चीज़ को समझ के उसके बाद में प्रिस्क्रिप्शन लिख के देता है। कुछ सिमिलर केस जो है, मामला जो है वो इन्वेस्टमेंट एंड इंश्योरेंस के ऊपर भी जाता है। अगर हमारे पास कोई भी कस्टमर बैठा है तो उसको एक्चुअल में किस चीज़ की ज़रूरत है, अगर वो हम समझ जाए और वो हम उसको प्रिस्क्राइब करें या वो चीज़ हम उसको समझाए, तो मुझे नहीं लगता है कि कहीं आपको कोई रेस्ट्रिक्ट होने की ज़रूरत है कि या तो मैंने देखा है बहुत सारे ऐसे एजेंट है, they are doing well in single, तो सिर्फ सिंगल ही करते जाते हैं। Some of the agents are doing well in regular, तो रेगुलर ही करते हैं। Some of the agents are doing only ULIP product.
ये तीन चीज़ों के लिए कोई तीन एजेंसी की ज़रूरत नहीं है। कुछ कुछ एजेंट तो ये मानते हैं कि इसके लिए कोई अलग एजेंसी लेनी पड़ती है क्या? नहीं बॉस, अंडर वन एजेंसी हम सब लोग काम कर सकते हैं। ये सभी प्रकार के प्रोडक्ट जो है हम बेच सकते हैं, इवन हेल्थ प्रोडक्ट, हर चीज़ की पार्टी को ज़रूरत होती है। चलो अभी मुद्दे पे आते हैं कि कभी-कभी क्या होता है कि कंपनी से या मैनेजमेंट से, टॉप मैनेजमेंट से थोड़ा दबाव आता है, प्रेशर आता है कि आप सिंगल प्रीमियम लाओ, आप सिंगल प्रीमियम लाओ, या आप ULIP के ऊपर अभी फोकस करो। जैसा मार्केट ट्रेंड होता है उसके हिसाब से जो है अपर मैनेजमेंट से अपने को एक प्रकार का प्रेशर, ये प्रेशर हम मानते हैं, मैं नहीं मानता हूँ कि ये किसी भी तरह का कोई प्रेशर है। देखिए अभी ध्यान से मेरी बात को समझना, अगर मैं किसी भी पार्टी के सामने अगर मैं बैठा हूँ, मुझे उसी घर के अंदर में, समझो कोई 40 साल 35 साल की पार्टी है और उसके पास मैं बैठा हूँ, तो मुझे उसी घर में उसके पिताजी जो है वो शायद 57 के, 58 के या 60 के नज़दीक के हो सकते हैं। अगर पार्टी की एज है 35, 37 या 36 या 40 के आसपास भी है। अगर हम पार्टी से डिस्कस करने के बाद में अगर ये पूछा जाए कि पापा क्या जॉब करते हैं, पापा कहाँ सर्विस करते हैं, पापा का रिटायरमेंट कब है, अगर कोई कहे एक आध दो साल में पापा का रिटायरमेंट है, तो इसका मतलब आपके पास ये टारगेट होना चाहिए, आपके पास ये रिकॉर्ड होना चाहिए, ये रिकॉर्ड बुक में नोट करना चाहिए कि इनके फादर 60 के एज में रिटायर्ड हो रहे, रेलवे के एम्प्लॉई है या बैंक के एम्प्लॉई है या किसी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनी के एम्प्लॉई है। आप अगर चेक करोगे तो इनको एक लमसम फंड आता है और ये लमसम फंड आज के ज़माने में may be fifty lakh, sixty lakh, seventy lakh, even crore, one crore, two crore, depend करता है उनकी पोस्ट क्या है, उनकी पोजीशन क्या है। मुझे नहीं लगता है कि आप में से कोई भी इस तरह से टारगेट करता होगा। अगर सोचो इस तरह से आप टारगेट करोगे तो क्या सिंगल प्रीमियम नहीं होगा? नया साल शुरू हो रहा है, ये नए साल की आप सभी को जब वित्तीय साल है ये बहुत अच्छा जाए और इसमें सभी टारगेट आप करो, तीनों टारगेट करो। आप सिंगल प्रीमियम का टारगेट बनाओ कि क्यों मैं 5 करोड़ 10 करोड़ का सिंगल प्रीमियम ना ला सकूँ साल भर में, अगर ये फोकस करोगे तो क्यों ना मैं रेगुलर प्रीमियम इतना ला सकूँ और क्यों ना मैं ULIP प्रोडक्ट को मैं इतना प्रीमियम ला सकूँ। अगर इस तरह से सेगमेंट वाइज अगर डिसाइड करोगे और सोचोगे ना बॉस, तो सब कुछ संभव है। और अंडर आप ही की एजेंसी में ये चीज़ें बहुत आसानी से हम लोग ये चीज़ें कर सकते हैं। तो एक सेगमेंट मैंने ये बताया कि आपके पास एक तो लिस्ट होना चाहिए कि कौन बैंक जो है वो वीआरएस डालने वाली है, कौन सी कंपनी में वीआरएस आ रहा है, कोई एलएनटी है, वोल्टास है, अगल बगल में कई कंपनियां होती है, तो उन कंपनियों में कब वहाँ पर वीआरएस निकालने वाला है और कितने लोग वहाँ से, अगर आप एचआर डिपार्टमेंट से कंसल्ट कर सको। ये सारी चीज़ें हम लोग विविध विविध कोर्स में ज़रूर बताते हैं यहाँ पर। लेकिन क्या है ना, अब हर चीज़ फ्री में ही आपको चाहिए।
कोशिश करते हैं, मैं तो हर टाइम कुछ ना कुछ सब्जेक्ट लेके आपके पास आता हूँ, लेकिन इसको अगर डिटेल में आपको जानना है तो हमारे पास जो विविध विविध कोर्सेस हैं उन कोर्सेस में आपको आना पड़ेगा। लास्ट में मैं हर महीने की शुरुआत में पूरे मेरे महीने का शेड्यूल बताता हूँ, तो जहाँ जहाँ कोर्स होगा मैं आपको बताऊंगा। अगर आपको एप्लीकेबल कहीं भी हो रहा है तो वहाँ पर आप कर लीजिए। ये सब बातें सुनने को सोचिए, एक सिंपल सा पॉइंट मैंने बताया और आप लोगों को इफेक्टिव ज़रूर लगा होगा। एक सिंपल सा पॉइंट कि किसी भी पार्टी के सामने बैठो, उसके फादर मदर क्या कर रहे हैं और उनका वीआरएस या तो उनका रिटायरमेंट कब है, या तो ऑलरेडी रिटायर्ड हो चुके हैं तो उनको पूछो कि आपको कितना फंड आया था, कहाँ कहाँ इन्वेस्ट किया था। मैं आपको चैलेंज देता हूँ 90% यही कहेंगे हमने बैंक में एफडी करके रखा हुआ है। 90% चेक करके रखना, that because they are not taking too much risk at the age of you know 60 का रिटायरमेंट आया है तो वो पैसा सेफ रहना चाहिए। और अगर सेफ रहना चाहिए और गारंटेड पेंशन उनको चाहिए तो क्या हमारे पास प्रोडक्ट नहीं है? कितने पावरफुल प्रोडक्ट है बॉस, ज़बरदस्त प्रोडक्ट है। मेरी नेक्स्ट वीडियो के अंदर में मैंने एक जो पॉलिसी ली थी उस पॉलिसी में मुझे क्या मिला और किस तरह से मुझे मिला उसका मैं ब्यौरा आपको बताऊंगा, ज़रूर उस वीडियो को देखिए। और मेरे पिछले हफ्ते वाली जो वीडियो रही उस वीडियो के अंदर में मैंने नए साल की शुरुआत किस तरह से करना उसकी धमाकेदार मैंने बात और प्रेजेंटेशन आप लोगों को दिया हुआ है। नहीं दिया तो यहाँ पर शायद नीचे लिंक होगा, जाओ क्लिक करो, वो वीडियो ज़रूर देखो ताकि नए साल की और स्ट्रेटजी आपको पता चले। सो, एक ग्रुप मैंने आपको बताया। दूसरा ग्रुप मैं आपको ये बताऊंगा कि जहाँ पर भी हमारी जो पार्टी है रेगुलर बेसिस पे सेफ इन्वेस्टमेंट करती है और रेगुलर प्रोडक्ट लेती है। अब ये लोगों को ज़्यादा पता नहीं है, ये लोग ज़्यादा शेयर मार्केट या तो म्यूचुअल फंड एसआईपी बिलीव भी नहीं करते, पता भी नहीं है, आता भी नहीं है, समझते भी नहीं है। अगर उनको ULIP की तरफ थोड़ा मोड़ा जाए, रेगुलर पॉलिसी हमने इनफ ले चुके हैं तो अभी उसको थोड़ा ULIP की तरफ मोड़ा जाए तो देखिए आप ही के कस्टमर हैं, आप ही के प्रोस्पेक्ट है, उन्हीं में से अपने को सेगमेंट वाइज करके लोगों तक अपने को पहुंचना है। हमारे एक एजेंट दोस्त का चंदन का मुझे फ़ोन आया था, तब मुझे लगा कि मैंने इसके ऊपर बात करना चाहिए। उनका फ़ोन था, सर हमारे ब्रांच मैनेजर का फ़ोन आया, आप सिंगल प्रीमियम इतना लाओ। मैंने कहा क्यों इस तरह से प्रेशर ले रहे हो, ज़रूर लाना चाहिए, डेफिनेटली लाना चाहिए। अगर हमारा अपर मैनेजमेंट कुछ कह रहा है तो उसके पीछे कोई लॉजिक होता है। ऐसे ही थोड़ी मन में आया कि किसी ने कह दिया जाओ अभी सिंगल प्रीमियम बेचो या अभी ULIP बेचो या अभी हेल्थ प्रोडक्ट बेचो या अभी रेगुलर बेचो। नहीं बॉस, जिस तरह की रिक्वायरमेंट होती है उस हिसाब से बताया जाता है। बट हमारा काम यह है हर सेगमेंट को ढूंढ के रखना, हर सेगमेंट को समझना और हर सेगमेंट में से अपने को काम करना।
अगर कोई ये कहे कि सिंगल प्रीमियम में हमें कमीशन कम मिलता है इसके लिए हम नहीं बेचते हैं, तो वो बहुत गलत बात है। हमेशा से अनेकों बार मैं कह चुका हूँ कि कभी भी ये कोशिश मत करें कि हमें कौन से प्रोडक्ट में ज़्यादा कमीशन मिल रहा है। कस्टमर को जो ज़रूरत है उसके मुताबिक मैं अगर पार्टी को प्लान और प्रेजेंटेशन देता हूँ तो पार्टी भी समझती है कि ये मेरे वास्ते यहाँ पर आया हुआ बंदा है। तो ये चीज़ अपने को ध्यान रखनी है। देखिए, we are middle man, we are middle man for you know between, मैं कहता हूँ between company and between our customer. तो अगर मैं मिडल मैन हूँ तो जैसे न्याय का तराजू जो होता है ना, तो उसको जैसे बैलेंस करके देखते हैं वैसे हमको बैलेंस करके अपने को ज़रूर देखना है, राइट। सो ज़रूर फोकस कीजिए, सिंगल प्रीमियम भी फोकस कीजिए। सिंगल प्रीमियम के ऊपर में जैसे मैंने कहा वैसे सेगमेंट डिसाइड कीजिए और काम कीजिए। It's a wonderful business, it's a wonderful thing. देखिए, अब यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा सिंगल प्रीमियम के लिए कैसे किया जा सकता है वो मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ। अगर सिंगल प्रीमियम है, कोई रेडी है, तो उसको परफेक्टली गाइड करना है। गाइड क्या करना है सर, आपको लिक्विडिटी कितनी चाहिए फंड में, समझो एक करोड़ का फंड है तो लिक्विडिटी कितनी चाहिए वो बताओ, कितने परसेंटेज लिक्विडिटी चाहिए। आप भी अपनी तरफ से सजेशन दो कि किसका शादी बाकी है, बेटे का, बेटी का, या दोनों का हो चुका है, आपकी जिम्मेदारी कंप्लीट हो चुकी है। उसके बाद में आपको कितने साल में, राइट, पाँच साल के बाद अगर हम चेक करेंगे तो आफ्टर फाइव इयर्स एक्सपेंसेस बढ़ जाएंगे। अगर एक्सपेंसेस बढ़ जाएंगे तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें एक ऐसा पेंशन प्रोडक्ट लेना है जो डेफरमेंट पीरियड के साथ हो, राइट। हर कंपनी के लिए होता है। अगर मैं एलआईसी की बात करूं तो एलआईसी के पास डेफरमेंट पीरियड है, जीवन धारा, जीवन शांति, राइट। ये दो प्रोडक्ट जो है वो डेफरमेंट पीरियड के साथ अवेलेबल होते हैं। तो ये प्रोडक्ट की भी अगर समझ हमारे पास है तो क्या होगा, आज मैं उसको पेंशन दे रहा हूँ, पाँच साल बाद मैं थोड़ा पैसा डेफरमेंट में डालूंगा तो पाँच साल बाद उसको और बड़ा पेंशन मिलना शुरू हो जाएगा। तो इस तरीके से अगर प्रोडक्ट को समझ के अगर रखा जाए तो बहुत अच्छा काम सिंगल प्रीमियम में भी हो सकता है। और अब मैं आप लोगों के बीच में रखूँगा मेरा शेड्यूल, ध्यान से सुनिएगा। अगर आपके शहर में आ रहा हूँ तो ज़रूर आइएगा। सात तारीख को मैं गुवाहाटी पहुँच रहा हूँ। सो गुवाहाटी में मेरा एक सेशन है और बहुत ही पावरफुल सेशन है। नीचे ऑफिस नंबर्स जो है उसमें बात कीजिए कि वो सेशंस में मैं क्या कवर करने वाला हूँ। पूरा वन डे का कोर्स रहेगा, आप अटेंड कर सकते हैं। आठ तारीख को कैलकाटा में तीन से चार घंटे का मेरा सेमिनार है और बहुत बढ़िया सेमिनार, नए साल की शुरुआत कैसे करनी उसकी डिटेल चर्चा हम लोग आठ तारीख को कैलकाटा के अंदर में करेंगे। नौ को मेरा रेगुलर क्लास है जिसमें आपको अलाउड नहीं है, इट्स अ कमिटमेंट कोर्स. 10 और 11 तारीख को मेरा कॉम्बिनेशन कोर्स है दिल्ली के अंदर में, जहां पर मैं विविध विविध कॉम्बिनेशंस आप लोगों के बीच में रखूंगा। और 13, 14, 15 को दिल्ली में ही बेसिक कोर्स रखा गया है। सो बेसिक कोर्स जिन्होंने भी नहीं किया ज़रूर वहां पर आइए, वहां पर अटेंड कीजिए। 15 तारीख को मेरा एफ टी एस दिल्ली है, सो रेगुलर मेरे जो बैच है वही चलते रहेंगे। 17 एंड 18 एडवांस रेगुलर है। 19, 20, 21 को बेसिक कोर्स रखा है मुंबई का, तो आप मुंबई का अटेंड करना चाहे तो आप ज़रूर कर सकते हैं। और हर महीने के शुरुआत में अब मैं इस तरह से मेरा पूरा मंथ का शेड्यूल मैं आपको बताता हूँ। ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल को पूना में सेमिनार है, ट्वेंटी सिक्स को एफ टी एस है। Very important information that is twenty six को मेरा पुणे एफ टी एस है, ट्वेंटी सेवन को मेरा ऑनलाइन रिबेट कोर्स है, ट्वेंटी एट को मेरा एडवांस है। और रेगुलर जो कोर्सेज बीच में है वो तो हालांकि आपको हम उसमें अलाउ नहीं करेंगे क्योंकि रेगुलर बैचेस होते हैं। सो इस तरह से ज़रूर अटेंड कीजिए इस सेशंस को। एंड, uh, बस इसी तरह की नई नई जानकारी के लिए बने रहिएगा। हर सोमवार को अलग-अलग वीडियो लेके आपके बीच में उपस्थित रहूँगा। Thank you so much, have a nice time, God bless you. नमस्कार।